नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि कोई भी बिजली का एक्यूप्मेंट एक मेहने में कितनी यूनिट्स बिजली खर्चा करता है और उसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। यहां पर हमने एक फार्मूला लिखा हुआ है यूनिट्स बराबर होता है वाट्स गुणा हावर्स बटा वन थाउजन गुणा थर्टी। यह वाट्स क्या है जो चीज हम जला रहे हैं या यूज कर रहे हैं उसकी पावर है वाट्स में और यह है कितने घंटे एक दिन में चला और यह एक हजार है और यह मेहने के तीस दिन लिए हैं। अगर हम तीस ना लें इसको हटा दें तो यह आएगा विजली की यूणिट एक जिनकी वाट्स गुणा हावर्स बटा वन थाउजन और अगर हम तीस भी लिख जेते हैं तो यह पूरे मेहने की यूणिट्स आ जाएंगी। अब यूणिट्स का एक और फार्मुला होता है किलो वाट्स गुणा हावर्स गुणा तीस यह तीस वही लिखा है यह हावर्स वही लिखा है यह वाट्स की जगा हमने किलो वाट्स लिख दिया और एक हजार हटा दिया। तो अगर आप वार्ट की जगां किलो वार्ट लिखें तो ये खजार नहीं चाहिए तब ये फार्मुला यूज होगा मगर अधिकतर एक्विप्मेंट वार्ट में होते हैं तो वो इजी पड़ता है तो हम आपको इस फार्मुले से बताएंगे कई चीजों का कल्कुरेशन करके दिखाएंगे इसको हम हाटा देते हैं देशी एक उदारा हमने दिया है माल लिजे किसी की वार्टेज 500 है और उसको रोज हम 5 घंटे चलाती है ये क्या है एक दिन में हम कितने घंटे चलाती है तो रोज 5 घंटे चलाते है तो ये गुणा ये बताएंगे 1000 गुणा 30 अगर आप इसको कल्कुलेट करें फूरे को तो 75 75 यूनिट्स आ जाएगा मतलाब कोई चीज हम 500 वाट की 5 घंटे रोज चलाते है तो वो 75 यूनिट्स पर मंद खर्चा करेगा अब मालीजे कोई चीज 2 किलो वाट की है तो 2 किलो वाट को हम वाट में बदलते हैं तो 2000 वाट हो जाता है तो ये 2000 वाट हम यहां लिकेंगे वाट की जगां और वो रोज 2 घंटे चलती है तो क्या उत्तर आजाएगा 120 यूनिट इसी फार्मूले से मतलब कोई की 2 किलो वाट की या 2000 वाट की डेली 2 घंटे जलती है या चलती है या प्रयोग होती है तो वो एक मेहने में 120 यूनिट पर मंद बिदली खर्चा करेगी अब मालीजिए हम यह जो वाट का फार्मूला था ना किलो वाट से करें तो क्या आएगा देखिए यह हम वो ही रख रहे हैं यह किलो वाट का यह फार्मूला था ना सिंपिल किलो वाट गुणा हावर्स तब हम किलो वाट को वाट में नहीं बदलेंगे किलो वाट का दो लिख दिया हावर्स का दो लिख दिया गुणा 30 फिर भी वो ही 120 आ रहा है तो आप चाहे इस फार्मुले से करें या इस फार्मुले से करें उत्तर वो ही आएगा मैं इस फार्मुले से आपको आगे बताऊंगा अब हम किसी एक घर की पूरी विजली का यूनिट का खर्चा देखेंगे कितना आता है मैने में कितनी यूनिट खर्चा होती है हमालीजे की घर में LED वाली ट्यूबलाइड लगी है 5 लगी है और एक LED ट्यूबलाइड 20 वाट की है और वो करीब 5 घंटे रोज चलती है तो एक ट्यूबलाइड की कितनी यूनिट हो गई 20 वाट गुणा 5 घंटे 5 घंटे रोज चलती है पटा 1000 to 30 ये आ जाएगा 3 यूनिट मतलब एक ट्यूबलाइड एक मेहने में ये पूरा एक मेहना है 3 यूनिट पर मंद खर्चा करती है तो 5 ट्यूबलाइड कितना खर्चा करेंगी एक 3 यूनिट करती है तो 5 किन कोड़ा 5? 15 यूनिट करेंगी तो हमारी जो 5 ट्यूबलाइड है वो एक मेहने में 15 यूनिट विडली की खपत करती है अब एक वाशिंग मशीन अब मान लीजिए कि वाशिंग मशीन की पावर 300 वाट है वैसे 200 की भी होती है अब क्या होता है वाशिंग मशीन जब हम यूज करते हैं तो टोटल समय तो एक घंटा करीब लगता है मंगर वो आधे समय चलती है और आधे समय उससे पान ही निकलता रहता है यह तो यह कह लिजे कि जो मोटर है उसकी सिर्फ आधा घंटा चलती है एक दिन में दिन में एक बार गहर हम यूज करें तो एक घंटा नहीं चलती क्योंकि आधे टाइम मोटर रुकी रहती है तो वाशिंग मशीन का खर्चा कितने हो क्या तीन सो वाट गुणा आधा घंटा पर डे डिवाइड़ बाई थाउजेंड इंटू थार्टी यह आ जाएगा 4.5 यूनिट मतलब जो एक वाशिंग मशीन है वो करीब 4.5 यूनिट पर मंथ बिजली खर्चा करती है बाद में यह सब हम जोडेंगे आपको टोटल करके बताएंगे अब देखिए वाटर हीटर है वो 2 किलोवाट का है तो 2 किलोवाट को हम वाट में बदलके 2000 लिख देते हैं यह वाटे देना 2000 और रोज 2 घंटे चलता है डेली यह डेली है डेली टू हावर्स तो में 2000 गुणा दो बाई 1000 तू थर्टी कर दिया यह 120 यूनिट आया तो जो हीटर है दो किलोवाट का अगर दो घंटे रोज चलता है तो मेहने में 120 यूनिट खर्चा करता है पर मंत यह सबसे बड़ा खर्चा होता है जिन गरों में वाटर हीटर होता है उन घर का सबसे ज़्यादा खर्चा वाटर हीटर की वज़े से होता है क्योंकि इसकी पावार बहुत ज इलेक्रिक आरन इसको प्रजबी कहते हैं वह 1208 की है हम वर रोज वह आदा घंटा चलती है तो जब आप आरन चलाते हैं लेक्रिक आरन तो वह आदा घंटा फूरा नहीं रहती है आधे टाइम आप रहती है तो हमें क्या किया आधा घंटे के लिए चोथाई घंटा लिया यहां पर, 0.25 बटा 1000 एक दिन में, एक दिन में वो आधा घंटा चलती है, मगर आधे टाइम आन रहती है, तो पावर सिर्फ 0.25 घंटे के लिए वो यूज करेगी, तो यह कितना आ जाएगा? 9 यूणिट, मतलब जो आइरन होती है, 1200 वाट या 1.2 किलो वाट की, रोज आधा घंटा चले, तो मेहने भर में, सिर्फ 9 यूणिट विदली खर्चा करती है, होती तो पावर बहुत ज़्यादा है, मुगर उसका खर्चा काफी कम है, क्योंकि वो बहुत कम समय के लिए चलती है, अब पंखा, मान लिजे, 3 पंखे हैं, एक पंखा 80 वाट का है, और एवरेज वो 10 घंटा रोज चलता है, जो पंखे हैं, वो कम ज़्यादा चलते हैं, जिसे गर्मियों में ज़्यादा, जाड़ों में बिल्कुल नहीं, कहीं ज़्यादा घंटे, कहीं कम घंटे, मैंने 10 अवरेज ले लिया है, तो अगर आपको पंखा 10 घंटे चलता है, तो एक पंखा 24 उनिट खर्चा करेगा, अगर 3 पंखे हैं, तो 3 गुणा 24, 72, ये जो पंखा है, वो भी बहुत जादा घंटे खर्चा करता है, क्योंकि वो दिन राज चलता रहता है, बहुत जिगे तो 24 घंटे चलता है, तो 3 पंखे, अगर 80 वाट की हैं, रोज 10 घंटे चलते हैं, तो वो 72 उनिट पर मंद खर्चा करेंगे, अब फ्रिज का कल्कुलेशन करते हैं, फ्रिज की पावर है, माले जे 300 वाट, ये कम जादा होगी, आपका छोटा फ्रिज है, बड़ा फ्रिज है, मैंने 300 वाट ले लिया है, गुणा, अब जो फ्रिज है, वो 24 घंटे आन रहता है, लेकिन अगर आप चेक करें, मैंने चेक किया है, तो वो सिर्फ एक तीहाई टाइम आन रहता है, बाकी टाइम आफ रहता है, तो 24 घंटे चलता तो है, मगर उसकी मोटर सिर्फ 8 घंटे चलती है, तीहाई, तो हमने 8 घंटे लिया है, अब फ्रिज की पावर इस पर भी निर्भर करती है कि आप दर्वाजा कितनी बार खोलते हैं अगर बार बार फ्रिज का दर्वाजा खोलेंगे तो ज़्यादा पावर खर्चा होगी 308 गुण 8 by 1000 गुण 30 यह आजाएगा 72 यूनिट फ्रिज भी बहुत ज़्यादा पावर खर्चा करता है तो एक फ्रिज जिसकी मोटर 300 वाट की है पूरा दिन चलता रहे मतलब 8 गंटे आन रहे 16 गंटे आटोमेटिक आफ रहे वो आटोमेटिक आनाप होता है न तो वो 72 यूनिट पर मंद खर्चा करेगा अब लैपटाप यह जो 65 वाट हमने लिया है यह लैपटाप के चार्जर पर लिखा है वो रेटिंग हमने लिए है रोज हमारा 10 गंटे अगर चलता है तो इस फार्मुले से आ जाएगा है 19.5 यूनिट मतलब एक लैपटाप 65 वाट वाला 19.5 यूनिट पर मंद लेगा अगर वो 10 गंटे चलता है तो लेकिन अगर आपके पास लैपटाप इस गहां डेक्सटोप है तो वो ज्यादा पावर खर्चा करता है जहां पर ज्यादा लिखा जाएगा जो भी उसकी अब हम सारा खर्चा जोड़ते हैं पांथ ट्यूब लाइट का 15 यूनिट पर मंद वाशिंग मशीन 4.5 यूनिट पर मंद वाटर हीटर 120 यूनिट पर मंद आयरन 9 यूनिट तीन फैंस टोटल 72 यूनिट पर मंद फुरिज 72 और लेप्टाप 19.5 इन सब को जोड़ लें तो करीब आजाएगा 312 यूनिट यह लगबग है क्योंकि जो टाइमिंग हैं कम जादा होते रहते हैं तो महने का खर्चा इन चीजों का 312 यूनिट आएगा अब आप कहेंगी पैसे कितने लगेंगे तो पैसे तो सब्दिगे अलग अलग होते हैं कहीं 4 रुपया कहीं 5 है तो यह करीब अठारा सो रुपया आएगा उससे जादा आएगा उसके लाबा कुछ फिक्स चार्ज होते हैं अगरों में पावर फेक्टर पेनाल्टी नहीं होती लेकिन अगर आपकी कमपनी है तो उसमें कुछ और भी खर्चे होंगे यह जो कैलकुलेशन है घर के लिए है अब आग यहीं समात करते हैं